नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। एक्टिविस्ट नताशा नरवाल, आसिफ़ इक़बाल और देवांगना कलिता को कोर्ट ने दिए रिहाई के आदेश। हमारी दूसरी खबर दिल्ली की। अदालत ने बिना राशन कार्ड वाले लाभार्थियों की सीमा को चुनौती देने वाली अर्जी पर दिल्ली सरकार से जवाब तलब किया। हरियाणा में आशा कार्यकर्ताओं ने निगरानी रखे जाने के डर से सरकार के ट्रैकिंग ऐप को नकारा। किसान आंदोलन, ट्रेड यूनियनों ने किया 26 जून के कृषि बचाओ लोकतंत्र बचाओ आह्वान का समर्थन। और आखिर में कोरोना अपडेट, 24 घंटों में सड़सठ हजार नए मामले आए, 2330 की गई जान। दिल्ली में फरवरी 2020 में हुए दंगों के मामले एक साल से जेल में बंद नताशा नरवाल, आसिफ़ इक़बाल तन्हा और देवांगना कलिता को कोर्ट ने जमानत तो दे दी थी, मगर उनकी रिहाई अभी तक नहीं हो सकी है। हालाँकि आज गुरुवार को कड़कड़डूमा हाई कोर्ट में दिल्ली पुलिस की अर्जी खारिज करते हुए तीनों सामाजिक कार्यकर्ताओं की तुरंत रिहाई के आदेश दिए हैं। उनके आज ही जेल से बाहर आने की उम्मीद है। तीनों एक्टिविस्टों पर यूएपीए कानून के तहत मामला तो दर्ज किया गया, मगर एक साल से ऊपर हो गया है और दिल्ली पुलिस कोई सबूत पेश नहीं कर पाई है। यह पहली बार नहीं है जब एंटी सीएए एनआरसी के प्रदर्शनकारियों को ऐसे मामलों में साल भर तक बंद रखने के बाद बिना किसी केस, केस के जमानत दी गई हो। हमारे पास डॉक्टर कफील खान, शर्जिल उस्मानी जैसे उदाहरण भी हैं। इसके अलावा अभी भी उमर खालिद, शर्जिल इमाम जैसे कार्यकर्ता इन्हीं मामलों में जेल में बंद हैं, मगर उनके खिलाफ कोई भी सबूत पेश नहीं हो सके। नताशा, देवांगना और आसिफ के मामले में दिल्ली पुलिस ने अर्जी दी थी कि कोई उन्हें रिहाई के कागजात तैयार करने के लिए 21 जून तक का वक्त मिले, मगर कोर्ट ने वह अर्जी खारिज कर दी है। लॉकडाउन के लगभग अब 50 दिन बाद जाकर दिल्ली सरकार ने जरूरतमंदों को राशन कार्ड नहीं होने पर भी 5 जून से मुफ्त राशन देना शुरू किया है, लेकिन इसमें भी कई गड़बड़ियां हैं और इसको लेकर ही अब दिल्ली उच्च न्यायालय ने सरकार से जवाब तलब किया है। दिल्ली उच्च न्यायालय ने गैर पीडीएस श्रेणी यानी जिसके पास राशन कार्ड नहीं है उन्हें राशन देने की योजना के तहत राशन के लिए लाभार्थियों की सीमा मनमाने ढंग से 20 लाख सीमित करने संबंधी दिशा निर्देशों को चुनौती देने वाली एक अर्जी पर बुधवार को दिल्ली सरकार से जवाब मांगा। न्यायमूर्ति नवीन चावला और न्यायमूर्ति आशा मेनन की अवकाशकालीन पीठ ने दिल्ली रोजी रोटी अधिकार अभियान नामक गैर सरकारी संगठन की अर्जी पर दिल्ली सरकार और केंद्र को नोटिस जारी किए। याचिकाकर्ता ने कहा कि सभी जरूरतमंदों को खाद्यान्न दिया जाना चाहिए।
आवेदन में आप सरकार को 27 मई के दिशा निर्देश में यह संशोधन करने का भी निर्देश देने का अनुरोध किया है कि एक बारगी राहत नहीं होनी चाहिए, बल्कि लाभार्थियों को अगले आदेश तक हर महीने अनाज मिले। याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि दिल्ली सरकार ने कई केंद्रों पर गैर पीडीएस लाभार्थियों को खाद्यान्न देना बंद कर दिया है। हरियाणा में करीब बाईस हजार आशा कर्मियों ने गोपनीयता भंग होने की चिंताओं को देखते हुए राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के द्वारा पेश किए गए एप्लीकेशन को संचालित करने से इनकार कर दिया है। आशा कर्मियों को हाल ही में अपने दैनिक लक्ष्यों को अपडेट करने के लिए एमडीएम 360 शील्ड नामक एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए कहा गया था। ये एप्लीकेशन संबंधित अधिकारियों को आशा कर्मियों की लोकेशन को भी ट्रैक करने की अनुमति देता है। लगातार विरोध के बाद आशा कर्मियों को जिस, जिनसे ऑनलाइन काम करने के लिए कहा गया था, को अधिक कुशलतापूर्वक कार्य करने में मदद करने के लिए स्मार्टफोन दिए गए थे। इन कार्यकर्ताओं द्वारा स्मार्टफोन का इस्तेमाल गांव में कोविड 19 से संक्रमित लोगों के आंकड़ों को अपडेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिससे प्रशासन को रोगियों पर नजर बनाए रखने में मदद मिलती है। आशा कर्मियों ने एप्लीकेशन के अनिवार्य डाउनलोड किए जाने को लेकर अपनी चिंताएं व्यक्त की। आशा कर्मियों के मुताबिक जिला और प्रखंड स्तर के आशा समन्वयकर्ताओं ने उनके फोन में एक एप्लीकेशन डाउनलोड किया था। उनका कहना था कि समन्वयकों ने उनके साथ इसका पासकोड तक साझा नहीं किया था। इसके साथ ही उन्होंने इस बात का उल्लेख किया कि यह एप्लीकेशन उन लोगों को पहले से कहीं अधिक जांच और उत्पीड़न के लिए उजागर करता है। देश भर के किसान पिछले 200 दिनों से अधिक से तीन कृषि कानूनों का विरोध कर रहे हैं। इस दौरान किसानों के बड़ी-बड़ी जत्थेबंदियां दिल्ली की सीमाओं पर ऐतिहासिक विरोध प्रदर्शन कर रही है। ये विरोध प्रदर्शन अब तक मजदूर किसान एकता का भी प्रतीक रहा है। एक बार फिर लाखों श्रमिकों का प्रतिनिधित्व करने वाले केंद्रीय ट्रेड यूनियनों ने 26 जून 2021 को कृषि बचाओ लोकतंत्र बचाओ दिवस का समर्थन किया है। संयुक्त किसान मोर्चा ने ट्रेड यूनियनों को उनके निरंतर समर्थन और एकजुटता के लिए धन्यवाद दिया है। एसकेएम ने भी चार श्रम संहिताओं को निरस्त करने और सार्वजनिक क्षेत्र के निजीकरण के खिलाफ श्रमिकों के जारी संघर्ष को समर्थन दिया है। इस बीच किसानों और समर्थकों के बड़े दल विभिन्न विरोध स्थलों पर पहुंच रहे हैं। भारत के लाखों श्रमिकों का प्रतिनिधित्व करने वाले केंद्रीय ट्रेड यूनियनों के संयुक्त मंच के साथ साथ अन्य ट्रेड यूनियन निरंतर सक्रिय रूप से एसकेएम की तीन कृषि कानूनों और बिजली विधेयक को निरस्त करने तथा एमएसपी को कानूनी गारंटी देने की मांगों का समर्थन करता रहा है। 26 मई को एसकेएम के आह्वान पर पूरे देश के लाखों श्रमिकों ने सशरीर भाग लिया था। एकजुटता और समर्थन के इस क्रम को जारी रखते हुए 10 केंद्रीय ट्रेड यूनियनों ने एक बार फिर से 26 जून 2021 को पूरे देश में प्रायोजित कृषि बचाओ लोकतंत्र बचाओ दिवस के आह्वान को समर्थन दिया है।
और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार यानी 17 जून को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के सड़सठ हजार दो सौ आठ नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में 2330 मरीजों की मौत दर्ज की गई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित एक लाख तीन हजार पाँच सौ सत्तर मरीजों को ठीक किया गया और एक्टिव मामलों में अड़तीस हजार छह सौ बानवे मामले कम हुए। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर दो करोड़ संतानवे लाख तीन सौ तेरह हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख इक्यासी हजार नौ सौ तीन लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित पंचानवे दशमलव नौ तीन फीसदी यानी दो करोड़ चौरासी लाख इक्यानवे हजार छह सौ सत्तर मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो दशमलव सात आठ फीसदी यानी आठ लाख छब्बीस हजार सात सौ चालीस हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार कोरोना वैक्सीन की छब्बीस करोड़ पचपन लाख उन्नीस हजार दो सौ इक्यावन डोज दी जा चुकी है, जिनमें से चौंतीस लाख तिरसठ हजार नौ सौ इकसठ वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया के अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।